आप हेलो फ्रेंट्स एक बार से फिर स्वागत आप लोगा के श्राशोड़ो चैनल पर और यह देखिए कि डाकुमेंट है जो कि आधार काड और फर्स्ट पर जी है अधार का और दूसरी साइट की फोटो है और एक तिसरा हम मने पाश डाकुमेंट है जो कि देखिए यह फो आज हम वही बताएंगे आप लोगों को सब से पहले Photoshop में इमेज कमें ऊप्एंअ कर लेंगे तो सब्से हम बंक कर लोगे क्लिलां के वह से तो सबसे पहले फाईल मेनुनीं जाएंगे आपके पास फोटोश्याप कोई वर्जन होगा 7 वर्जन होगा यह ट्रिक जो है सब में काम करें तो फाइल में नूम जाएंगे आप और यहां देखिए ओपन पर किलिक करेंगे आपकी जहां भी इमेज या डाकुमेंट जो भी होगा यहां रखे होंगे वहां से इसको सेलेट कर लेंगे तीनो को हमने सेलेट कर लिया अब यहां से हम ओपन कर लेंगे यह देखिए ओपन हो गया है और यह जो तीनों इमेज देखिए मोबाइल देखी चागया है लेकिन सही नहीं है केड़ा मेड़ा है तो इसको आप फोटो सब में सीधा करके कैसे प्रिंट करेंगे हम वही आप लोगों को बताएंगे आज तो सबसे पल्द हम इसके बाद देखिए यहां पर वीड़ इंटू हाइट इंटू इंटू इसको स्लेट कर लेंगा हम लोग और वीड़ में हमको रखना है तो इसमें हम 86 mm फिल करेंगे और जो इसकी हाइट है इसमें हमको 54 करना है 54 mm कर लेंगे ठीक है और रिजुलेशन इसका 380 रखेंगे अब इतना करने के बाद इसको क्रॉप करना है तो जितना पर क्रॉप हो रहा है उतना कर लीजे पर ले इसके बाद इतना बार्डर छोड़कर इसको कर देते हैं और यहां से हम ओके कर दिये अब हमारा क्रॉप हो गया साइज में जो अधारकार की साइज होती है उसके बाद इसके बाद यहां से कर देंगे इतना करने के बाद हमें जाना इस सेलेक्शन पूल पर जाएंगे जो पूल था यहां से हट गया अब इसके बाद कोंट्रोल ए करना है और फिर कंट्रोल टी से इस इसको खीच लेना है जितना आपको अचारों तरफ से इसको खीच लीजिये ऐसे तो देखिए साइज बना लेते हम चारो तरफ से नम बराबर खिछ लेंगे तो यह देखिए साइज बन गई और अधारकाट बिल्कुल सीधा हो गया और यहां से कर देंगे कि इतना हो गया अब इसके बात दूसरा वला में को करना है फिर इसको कंट्रोल करना है और चीचना आए चारो तरफ से इसको खीच लेंगे है आज से इतना फिट वाइट हैं इतना उतना को खीच के बराबर कर लेना है तो यह देखिए हम अब बिल्कुल अधारकट सिधा हो गया ठीक है अब यह हो गया अब हमारे पास जो तीसरा वाला करना है तो इसके लिए फिर कुल में जाएंगे और यहीं रखेंगे हम इसकी 12 इंच कर लेंगे ठीक है और हाइट में 8 इंच कर लेंगे जो साइज होता है और यहां से कि देखे सलेक्शन हो गया है तो के कर लिता है ठीक है यह हो गया इतना करने के पांद पृर हमको कंडुल करना है क्डूल कंडुल करना है कर आबंश्यक्र प्रॉड्च के खीच नहां है कि इतने की रखना है कदो चोटा कर सकताता है अब इस साड़ upright के कर थे तो और उसके बाद इंटर कर देंगे यहां से चेक कर देंगे देखिए डाक्मेंट बिल्कुल सीधा ओगया इसवारा सब टेड़ा हो गया है तो आप लोग आराम से कीजिएगा सीधा विल्कुल हो जाएगा तो यही था इसके बाद अब हमको करना के इसको प्रिंट करना है ठीक है पर लाधार कट पर हम जाएंगे इसको कंट्रोल से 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 कॉंपी कर लेंगे और फाइल मेनू में जाएंगे आप पर अब आपके पास अगर सी सी वर्जन नहीं होगा तो आपके सिस्टम में जो सेबेन वर्जन में यहां साइज बनाने का अपसन होगा यह यह फूर का आपसन दिया होगा अब उसके बाद अगर नहीं होगा तो हम लोग बना लेते हैं से साइज इंच पर जाएंगे और विड़ एट इंच रखेंगे और आइट 12 इंच रखेंगे और यहां से क्रियेट कर देंगे यह देखिए हो गया नया डॉकुमेंट बन गया और इसके बाद यहां पर कंट्रोल भी से प्रेस्ट कर देना है आपका अधारकाड यहां पर आ गया है तिक है अब दूसरा अला भी ऐसा ही कर ले नाम को कंट् साऱ लेर को हम कंट्रोल की से क्लिक कर देंगे अवक के बाद कर देंगे तो यह मर जिद जाएगा सारा उसके बाद प्रिंट करना होगा यहांपे प्रीण करना हे ब उसको से इस पे स्टेंडर Sono और यहां पर प्रिंट कर देंगे आपका प्रिंट कर देंगे अब कर देंगे करुट אधार क्राडיצyards अब हमारे पास यह जो डाकुमेंट है इसको प्रिंट करना है इसके लिए भी हम जाएंगे यहां पर फाइल मेनु में फिर नियू पर जाएंगे और यहां पर साइज बना लेंगे एफ़ोर साइज 8 इंच पविशन टीनगे डिफाल्य एकर है एक रहे और इसके बाद जाएंगे सो जो ग्रींच Whoever करेंगे यहां पर यहां प्वाठो करेंगे अब इसको कॉंडेट करना तो कांटोर करेंगे अब यहां पर राइट किलिक करदेंगे नहीं आया यहां सेक्षिकर चेट कर लेंगे और फिर यहां से मनु में जायेंगे णिटः किलिक करेंगे हैं यह बना ही है MGAN Nail लेंगे अपना प्रिंटर कर दें तो यही था आज कामारा आप लोगों को वीडियो को अच्छी लगी हो लाइक करें और साती साथ वीडियो को अपने दोस्तों में सेर भी करें जिससे कि वह लोग भी फोटोसाफ सीख सकें तो धन्य बार हमारी वीडियो देखने के लिए